जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आपके aim with ROHIT CHAUHAN channel में स्वागत है। दोस्तों, आज supertet 2020 की सीरीज़ चालू कर रहे हैं और इसमें हमारा महत्वपूर्ण विषय है कम्प्यूटर, जो कि इसमें 100 सवाल आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। और फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को शुरुआत से अंत तक ज़रूर देखें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आप लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल से प्राप्त कर सकें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन, इसका हिंदी नाम संगणक है। आधुनिक कम्प्यूटर के पिता चार्ल्स बैबेज हैं। कैलकुलेटर का आविष्कार पास्कल ने किया था। भारत में निर्मित पहला कम्प्यूटर सिद्धार्थ था। सबसे बड़ा कम्प्यूटर नेटवर्क इंटरनेट है। भारत का प्रथम कम्प्यूटर बैंगलोर के प्रधान डाकघर में लगाया गया था। इंटरनेट का प्रथम प्रयोग अमेरिका के रक्षा अनुसंधान में हुआ। और कम्प्यूटर में प्रयुक्त होने वाली आईसी चिप सिलिकॉन की बनी होती है। भारत का सिलिकॉन वैली बैंगलोर को कहते हैं। अच्छा दोस्तों, अगला है कम्प्यूटर का मस्तिष्क है वो सीपीयू को कहते हैं। सीपीयू मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और ये कम्प्यूटर का मस्तिष्क कहते हैं। कम्प्यूटर अपने परिमाण को भविष्य हेतु मेमोरी में सुरक्षित करके रखता है। इनकी मेमोरीज होती हैं ये, जैसे कि आर ए एम होती है, आर ओ एम होती है। आर ए एम मतलब कि होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी और आर ओ एम होती है रीड ओनली मेमोरी। नेक्स्ट है दोस्तों आई सी। आई सी का पूर्ण रूप होता है इंटीग्रेटेड सर्किट होता है आई सी, जो इसमें चिप पड़ती है। नेक्स्ट है दोस्तों आई बी एम। आई बी एम का मतलब होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। नेक्स्ट है डब्ल्यू डब्ल्यू मतलब वर्ल्ड वाइड वेब, मीन्स जब आप कभी इंटरनेट खोलते हो इसके लिए साइट की ज़रूरत पड़ती है तो शुरुआत में तीन डब्ल्यू बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है लेन। लेन मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्क, मीन्स जब आपने नेट को हम स्टार्ट करते हैं तो लोकल एरिया नेटवर्क एक पर्टिकुलर एरिया में वो नेट चलाया जाता है। एक होता है वाइड एरिया नेटवर्क, मतलब कि डब्ल्यू ए एन, ये बड़े बड़े क्षेत्रों में वैन सिस्टम लगाया जाता है, एक नेटवर्क होता है। नेक्स्ट है दोस्तों रैम। अभी हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, रैम मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स रीड ओनली मेमोरी, मतलब कि रोम। ये हमारी दो मेमोरीज होती हैं जो सीपीयू में लगाई जाती हैं और इसी में हमारा डाटा है पूरा वो सेव रहता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स सीडी, मतलब कि कॉम्पैक्ट डिस्क, जो हमें सीडीज कहते हैं, जो वीडियो प्लेयर में चलती हैं उसे सीडीज कहते हैं। तो हमारे कंप्यूटर में भी एक सीडी चलती है, उसे कॉम्पैक्ट डिस्क कहते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों वीडियो। वीडियो मतलब होता है वर्चुअल डिस्प्ले यूनिट, मतलब कि जो हमारे जो मॉनिटर्स होते हैं उनमें वीडियो नाम की ये यूनिट लगाई जाती है। नेक्स्ट है friends H T M L. H T M L मतलब होता है hyper text mark language. Next है दोस्तों H double T P, hyper text transfer protocols ये। अच्छा दोस्तों अगला है A L U. A L U मतलब होता है अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। इसमें क्या है, कंप्यूटर से जो मैथ्स से रिलेटेड जो सवाल हैं वो कराए जाते हैं, जैसे कि गुणा करना, भाग करना आदि, ये सब इसमें दिया जाता है। अगला दोस्तों है सीपीयू। अभी मैंने आपको बताया था सीपीयू क्या है, कंप्यूटर का एक ब्रेन होता है, दिमाग होता है, और इसका पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है ये। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कंट्रोल यूनिट, सीयू कहते हैं उसे, जो हर एक चीज़ फाइल हो, डाटा हो, मेमोरी से, इन सबको वो कंट्रोल करता है। अगला है दोस्तों कोबोल। कोबोल का पूर्ण रूप होता है common business oriented language. Next है दोस्तों डॉस। डॉस मतलब होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। ये एक तरह का सॉफ्टवेयर होता है जिसमें क्या है, ये मतलब कि एक कोई प्रोग्राम बनाया जाता है ये। नेक्स्ट दोस्तों ईमेल। ईमेल मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल्स। अब कंप्यूटर्स में मेल्स की जाती है, मतलब एक से ए, एक जगह से दूसरी जगह ये हमारे जो लेटर्स हैं वो ट्रांसफ़र किया जाता है वाया इलेक्ट्रॉनिक थ्रू इंटरनेट के माध्यम से किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों दोस्तों फैक्स। फैक्स का मतलब होता है फॉर अवे एरोसिसी है, मतलब कंप्यूटर को बंद कराने की प्रक्रिया शट डाउन किया जाता है। फैक्स मतलब क्या होता है कि इसको हम एक इन्फॉर्मेशन के लिए यूज़ किया जाता है, एक जगह से दूसरी जगह फैक्स किया जाता है ये। और अगला है फ्रेंड्स, जैसे कंप्यूटर अगर हमें बंद करना होता है उसके लिए मैं उसमें जो स्क्रीन में एक आइकन होता है उसमें लिखा होता है शट डाउन। जस्ट आप उसमें जाइए और उसको शट डाउन वाले क्लिक करिए, आपका कंप्यूटर स्वतः बंद हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर कोई हमें चालू करने की प्रक्रिया को हम बूटअप कहते हैं, मतलब सपोज that अगर हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो you need to be boot up, उसको बूटअप करना पड़ेगा ये। मॉनिटर का जो अन्य नाम होता है वीडियो। वीडियो मतलब अभी मैंने बताया था आपको कि स्टैंडर्ड कीबोर्ड में एक सौ एक बटन होती हैं, बारह फ़ंक्शंस होती है। बारह फ़ंक्शन की मतलब कि F one, F two, F three ऐसे चलते हुए एफ़ बारह तक जाती है। नेक्स्ट है हमारा चुंबकीय डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की परत लगाई जाती है। एक एक बात और दोस्तों, जैसे कि बाइनरी नंबर्स होते हैं वो ज़ीरो और वन, मतलब कंप्यूटर हमारी कोई भी लैंग्वेज को सिर्फ ज़ीरो और वन में ही समझता है, इसके ज़्यादा वो कुछ नहीं समझता है ये। मतलब सपोज that आप कुछ भी इसमें आप टाइप करेंगे तो सिर्फ वो इस चीज़ को ज़ीरो और वन में ही समझेगा और बाद में उस चीज़ को इंटरचेंज करके हमारी लैंग्वेज में वो देगा ये। नेक्स्ट है दोस्तों, कंप्यूटर नेटवर्क से संपर्क जोड़ने की प्रक्रिया को हम लॉगिन कहते हैं। मतलब अगर सपोज कंप्यूटर नेटवर्क हम किसी को जोड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले we need to be log in, हमें लॉगिन करना होता है and afterwards we have to log out, उसे लॉग आउट भी करना होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, कंप्यूटर प्रोग्राम को सूची को हम मेन्यू कह देते हैं। ये जो मेन्यू जो फाइल में तो लेफ़्ट साइड में एक एक फाइल मेन्यू होता है, वहाँ पर होता है ये। नेक्स्ट है मॉडेम टेलीफोन लाइन पर काम करता है। नेक्स्ट है कंप्यूटर के डंप होने के कारण वायरस होता है। सपोज कंप्यूटर का डंप हो जाए, बेकार मतलब कि फ्यूज़ हो जाए या वो काम ना करे, इसका मतलब समझा जाता है कि वायरस इसमें हो गया है। और कंप्यूटर कंप्यूटर का भौतिक बनावट हार्डवेयर कहलाता है ये। मतलब भौतिक वो होती है, फिजिकल होती है, जिसको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं और महसूस तो कर ही सकते हैं, ये इसको हम हार्डवेयर कहते हैं। ये हार्ड डिस्क की जो गति होती है वो आरपीएम में नापी जाती है, इसकी जो रफ्तार होती है आरपीएम में नापी जाती है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, कुछ ये यूनिट्स हैं, आप ज़रा ध्यान से इसको देखें। एट बिट्स में एक बाइट होता है ये, मतलब eight bit, B I T bit, मतलब आठ बिट में एक बाइट होती है। एक बाइट मतलब होती है byte B Y T E byte. और one zero two four byte में एक किलो बाइट होती है, मतलब किलो बाइट मतलब होता है के बी कहते हैं ये। और one zero two four kilo byte में एक एम बी होता है, एम बी मतलब होता है मेगा बाइट ये। और दोस्तों one zero two four M B, M B मतलब मेगा बाइट में और वन जी बी होता है ये, जिससे कि आपको जो नेट नोट वगैरह है ये इसी के अनुसार ये मिलता है। ये जैसे one G B, two G B, G B मतलब होता है गीगा बाइट। नेक्स्ट है दोस्तों इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, ये मतलब आई बी एम है, एक कंप्यूटर कंपनी है। कंप्यूटर का मुख्य पृष्ठ उसको हम डेस्कटॉप कह देते हैं। ये कंप्यूटर क्षेत्र में महान क्रांति 1960 में आई। डॉस, विंडो एक प्रकार के क्या है ये, ये एक सिस्टम है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। ये mouse, keyboard, joystick, light, pen, scanner, input device, ये है आपके इनपुट डिवाइस हैं ये, इनपुट डिवाइस के उदाहरण हैं। नेक्स्ट तो दोस्तों प्रिंटर, स्पीकर, मॉनिटर, ये हमारे आउटपुट डिवाइस हैं ये, है ना। इनमें इनमें क्या है, हम उस चीज़ को देख सकते हैं, सुन सकते हैं आदि। इंटरनेट पर भेजा जाने वाला मेल ईमेल कहते हैं, संदेश जो होता है उसे ईमेल कहते हैं। अंग्रेजी समान उच्च भाषा को हम कोबोल है। प्रोग्राम हेतु विकसित प्रथम भाषा फ्रोटो फ्रोटॉन है ये। उच्च स्तरीय भाषा निम्न भाषा करने से कंपाइलर, मतलब कि हमारी जो हाई लैंग्वेज जो भाषा होती है उसको अगर लो लैंग्वेज में करने के लिए हमें कंपाइलर की ज़रूरत पड़ती है।
Thank you friends for watching this video. Please subscribe our channel और जय हिंद, जय भारत।
उच्च स्तरीय भाषा का विकास आईबीएम ने किया, मतलब international business machine.
Thank you sir, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Fortran, COBOL, BASIC, ALGOL, Pascal, ये हमारे उच्च स्तरीय भाषा हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हार्ड डिस्क में कंप्यूटर प्रोग्रामों को स्टोर किया जाता है, मतलब कि जितने भी हमारे प्रोग्राम्स होते हैं उसे हार्ड डिस्क में स्टोर किया जाता है। और कंप्यूटर के तीन प्रकार होते हैं, डिजिटल, एनालॉग, हाइब्रिड, ये तीन प्रकार होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है असेंबलर, असेंबली भाषा को यंत्र भाषा में बदल देता है। और इसके साथ साथ बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Keep watching this videos.
Thank you friends for watching this video. आपका बहुत बहुत धन्यवाद और please like share subscribe our channel. जय हिंद, जय भारत।